दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं बिहार के फाइव टॉप Pharmacy College के बारे में। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग से गुजारिश है कि इस चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले पे फर्स्ट नंबर पे आता है आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी, जो कि Patna में है। ये आपको 2010 में इस्टेब्लिश्ड हुआ है, यूजीसी, पीसीआई और एआईसीटी से अप्रूव्ड है। ये आपको सिंगल b pharma course जो होता है ऑफर करता है। इसके लिए एलिजिबिलिटी है आपको ten plus two PCB, PC, physics chemistry biology या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से होना चाहिए। और साथ में इसका जो पर्सनल एग्ज़ाम होता है AKU entrance exam, वो क्वालिफाई करना पड़ेगा। उसके बेस के उसके मतलब मेरिट के आधार पे आपका एडमिशन होगा। और इसका पर ईयर फ़ी है नाइन थाउजेंड। सेकेंड अब देखते हैं दोस्तों, तो National Institute of Health Education and Research जो कि Patna में है, ये भी बहुत बढ़िया इंस्टीट्यूट है। तो इसको हम देखते हैं। इसका एस्टेब्लिश्ड हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, P C I, S C I T और AKU यूनिवर्सिटी से अप्रूव्ड है। ये सिर्फ b pharma course offer करता है। इसका एलिजिबिलिटी है ten plus two physics chemistry maths, physics chemistry biology और फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। और बी सी ई सी जो एग्ज़ाम होता है बिहार का, वो आप क्वालिफाई होना चाहिए, उसी के बेस पे आपका यहाँ एडमिशन होगा। थर्ड नंबर देखते हैं कॉलेज दोस्तों, Bihar College of Pharmacy, जो कि बहुत ही बढ़िया यूनिवर्सिटी है या कॉलेज आप बोलिए। तो इसका एस्टेब्लिश्ड नाइनटीन सेवेंटी नाइन में हुआ था, जो कि P C I, U G C, A I C T और डी एस टी और मगध यूनिवर्सिटी, जिसमें पी सी आई का फुल फॉर्म आपको पता ही है कि ये नेसेसरी होता है किसी भी Pharmacy College के लिए, P C I pharmacy council of India. और ये मगध यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। ये B D pharma, B pharma और एम फार्मा, एम फार्मा में सिंगल एक ब्रांच ये ऑफर करता है। आ, इसकी फ़ीस वगैरह जो भी देखना है तो इस डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डिटेल में वीडियो इसका देख सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। फोर्थ नंबर पे आता है Nibha Institute of Pharmaceutical Science, जो कि राजगिरी नालंदा बिहार में है। ये भी बहुत ही बढ़िया यूनिवर्सिटी है, वेल ग्रीन यूनिवर्स इंस्टीट्यूट है। तो इसका हम देखते हैं, आ, ये P C I, A I C T और ए के यू मतलब आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। ये D pharma B pharma course offer करता है। आपको डी फार्मा के लिए टेन प्लस टू में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, मेरिट के बेस पे होता है। ठीक इसी प्रकार से बी फार्मा के लिए भी आपको physics chemistry maths, physics chemistry biology और फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, मेरिट के बेस के पर यहाँ आपका एडमिशन होगा। यहाँ जो इसका फ़ी है बी फार्मा का एक लाख दस हज़ार रुपया है, डी फार्मा का का जो जानना चाहते हैं या और डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल देंगे। डिटेल डिटेल वीडियो बना हुआ है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट अब देखते हैं फिफ्थ नंबर पे Gopal Narayan Singh University, जो कि बिहार में है, रोहतास ज़िला में। ये बहुत ही सासाराम में है, आपको रोहता सासाराम से आठ किलोमीटर के दूरी पे है ये कॉलेज स्थित। बहुत ही अच्छा कॉलेज है जो कि 2018 में इस्टेब्लिश्ड हुआ है। ये UGC, PCI, SCIT से अप्रूव्ड है, जो कि D pharma, B pharma course और बी फार्मा लेटरल एंट्री भी ऑफर करता है, जो कि हम यह मिस हो गया है लिखना। इसका एलिजिबिलिटी है PCM physics chemistry math, physics chemistry biology, जो कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और मेरिट के बेस पे होता है। अभी तक ये 2022 दिसंबर में बन रहा है, अभी तक यहाँ अपना ये एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं ले रही है। आगे हो सकता है ले, तो उसका तो नहीं पता है। तो यदि इसका भी डिटेल वीडियो आप देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला रहेगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करें। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं, आज के लिए बाय।